गुड मॉर्निंग क्लास आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 5.6 ठीक है? इस एक्सरसाइज में सबसे पहले जो हमको क्वेश्चन दिया हुआ है, वो कौन सा क्वेश्चन है? सिंप्लीफाई ठीक है? इसमें दिया two one by three plus four one by two minus one one by four ठीक है? सो हमारा फ़र्स्ट क्वेश्चन जो है, वो दिया हुआ है two one by three plus four one by two minus one one by four. ठीक है? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हमको क्या करना है सबसे पहले? ये जो मिक्स फ्रैक्शन दिया हुआ है, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शंस में बनाना है। टू थ्री जा सिक्स होता है, सिक्स प्लस वन कितना होता है? सेवन। सेवन अपॉन थ्री बन गया, प्लस फोर टू जा eight plus one, nine by two बन गया, माइनस फोर वन जा four plus one, five by four हो गया। ठीक है? अब एलसीएम ले लेंगे हम डिनोमिनेटर्स का। एलसीएम ऑफ़ डिनोमिनेटर्स ठीक है? तो क्या एलसीएम आएगा भाई? थ्री टू एंड फोर का। क्या एलसीएम आ जाएगा? Two three four. Two one जा, थ्री जा, टू जा। टू वन जा, थ्री जा, वन जा। थ्री वन जा वन जा वन जा। ठीक है? तो यहाँ पे क्या हुआ? टू टू जा फोर फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो कितना है एलसीएम? ट्वेल्व एलसीएम आया, ठीक है? अब क्या करना है? ट्वेल्व यहाँ पर लिखना है और कंपेयर करना है। सबसे पहले हमको ये देखना है कि ये जो थ्री है, थ्री की टेबल में ट्वेल्व कितने टाइम से आता है? तो हम देखेंगे थ्री की टेबल में जो ट्वेल्व है वो फोर टाइम आता है। तो हम क्या करेंगे? फोर का मल्टीप्लीकेशन सेवन से कर देंगे, प्लस अब यहाँ पे टू की टेबल में ट्वेल्व कितने टाइम आता है? सिक्स टाइम आता है। इसका मल्टीप्लीकेशन कर देंगे नाइन से, माइनस फोर के टेबल में ट्वेल्व कितने टाइम आता है? थ्री टाइम आता है। थ्री फाइव जा इंटू फाइव कर देंगे, ठीक है? तो कितना हो जाएगा? सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ठीक है? अपॉन ट्वेल्व। अब क्या करेंगे? इन दोनों का सम कर लेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे। तो फोर प्लस एट कितना होता है? Twelve, five plus two, seven plus one, eight minus का फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व, ठीक है? यहाँ तक ये आ गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे? इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो एट्टी टू माइनस का फिफ्टीन, ट्वेल्व माइनस का फाइव कितना आ गया? सेवन, सेवन माइनस का वन सिक्स, तो कितना हो गया? सिक्सटी सेवन अपॉन ट्वेल्व। अब ये जो नंबर है इसको हम क्या करेंगे? मिक्स फ्रैक्शन में लिखेंगे, ठीक है? क्योंकि इसका जो न्यूमरेटर है वो बड़ा है डिनोमिनेटर से, ठीक है? तो ट्वेल्व फाइव से कितना होता है? सिक्सटी होता है। सेवन मेरा रिमाइंडर है तो मैं क्या करूँगा? सेवन रिमाइंडर क्वेश्चन था मेरा फाइव और अपॉन ट्वेल्व, ठीक है? ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्वेश्चन नंबर टू इस क्वेश्चन को देखेंगे, इसमें क्या दिया हुआ है? थ्री जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसको देखेंगे। Three one by three question number two three one by three plus two one by nine minus one three by six ठीक है? ये क्वेश्चन दिया हुआ है हमको। अब क्या करेंगे? थ्री थ्री जा नाइन नाइन प्लस वन कितना होता है? टेन सबसे पहले क्या करेंगे? टेन अपॉन थ्री लिखेंगे। टू नाइन जा eighteen eighteen plus one nineteen upon nine लिखेंगे। माइनस सिक्स वन जा सिक्स प्लस थ्री कितना होता है? Nine upon sorry six one जा six plus three nine nine upon कितना हो जाएगा? सिक्स ठीक है? इसके बाद क्या करेंगे? नेक्स्ट जो हमारी स्टेप रहेगी थ्री सिक्स और नाइन का क्या करेंगे? एलसीएम ले लेंगे। थ्री सिक्स और नाइन सबसे छोटा नंबर है तो थ्री टू जा नाइन जा। फिर यहाँ पे क्या कर थ्री से हम लेंगे। थ्री वन जा वन जा थ्री थ्री जा। ठीक है? कितना जाएगा? थ्री वन जा थ्री वन जा थ्री वन जा। ठीक है? तो थ्री थ्री जा नाइन नाइन टू जा एटीन एटीन हमारा क्या जाएगा? एलसीएम आ जाएगा। इसके बाद क्या होगा इसमें? भाई थ्री की टेबल में एटीन कितने टाइम आता है? सिक्स टाइम आता है तो सिक्स मल्टीप्लाइड बाई टेन कर देंगे। ये प्लस है, इसलिए यहाँ प्लस लिखा। नाइन की टेबल में एटीन कितने टाइम आता है? टू टाइम आता है तो टू इंटू नाइनटीन कर देंगे। माइनस ये माइनस है। अब सिक्स की टेबल में एटीन कितने टाइम आता है? थ्री टाइम आता है तो थ्री इंटू नाइन कर देंगे। तो कितना हो गया? सिक्स टेन जा होता है सिक्सटी टू नाइन जा एटीन मतलब नाइनटीन इंटू टू कितना होगा? थर्टी एट कितना आ जाएगा? थर्टी एट माइनस का नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन अपॉन एटीन अब क्या करेंगे? यहाँ ये जो नंबर दिया गया है, इन दोनों का सम कर लेंगे तो ये कितना? नाइनटी एट माइनस का ट्वेंटी सेवन अपॉन एटीन। और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, कितना जाएगा? तो यहाँ पे देखिए नाइनटी एट माइनस का twenty seven, eight minus seven one, nine minus two, eight minus seven one बचा, नाइन माइनस टू कितना हो जाएगा? सेवन। तो कितना आ जाएगा ये? सेवेंटी वन अपॉन एटीन। ठीक है, रिमेनिंग क्वेश्चंस आप लोग कीजिएगा, जहां भी आपको डाउट जाती है मुझसे कंसल्ट कीजिएगा। Thank you.